कला से संबंधित सभी हमारे प्रिय भाई बहनों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो सबसे पहले जिस भाई बहन ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर ले तथा वीडियो को लाइक कर दे तथा वीडियो को अपने मित्र, बंधु, सखा आदि लोगों के पास शेयर अवश्य कर दे। तो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है अल्तामीरा गुफा, जो एक यूरोपीय गुफा है। ये कहीं कहाँ की गुफा है? यूरोपीय गुफा है। यह टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि कोई भी परीक्षा हो, चाहे TGT, PGT, JRF, NET, DSSSB या एनवीएस, कोई भी परीक्षा हो, यहाँ से क्वेश्चन अवश्य ही पुटअप होता है। चलिए देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिखाई पड़ रहा है। पहला क्वेश्चन दिया गया है, अल्तामीरा गुफा कहाँ स्थित है? तो अल्तामीरा गुफा उत्तरी स्पेन में स्थित है, जो कि यूरोप में पड़ता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, इस गुफा की लंबाई कितनी है? वेरी इंपॉर्टेंट। तो इस गुफा की लंबाई कितनी है? तीन सौ गज है, यानी यह गुफा तीन सौ गज में फैली हुई है। अगला क्वेश्चन है, इस गुफा की खोज कब हुई? तो इस गुफा की खोज हुई थी अठारह सौ उन्नासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन दिया गया है, इस गुफा की खोज किसने की या इस गुफा की खोज किसके द्वारा हुई? तो इस गुफा की खोज मारिया शांतओला नामक एक लड़की ने की, जो लगभग बारह वर्षीय थी, बारह वर्षीय थी। अगला क्वेश्चन दिया गया है, यह गुफा किस विषय से संबंधित है? तो यह गुफा आखेट विषय से संबंधित है, यानी यहाँ ज़्यादातर चित्र आखेट के पाए गए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, इस गुफा में किस प्रकार के चित्र मिले हैं? तो इस गुफा में भित्ति चित्र मिले हैं। भित्ति चित्र का मतलब होता है जो दीवार पर बनाए जाते हैं उन्हें हम भित्ति चित्र कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, इस गुफा की छत की ऊंचाई कितनी है? तो इस गुफा की छत की ऊंचाई लगभग छः से सात फीट है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, अल्तामीरा गुफा निर्मित है। तो अल्तामीरा गुफा किससे निर्मित है? तो अल्तामीरा गुफा चूने वाले पत्थरों से निर्मित है। अगला है क्वेश्चन, अल्तामीरा गुफा के चित्रों का समयकाल क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट, आप सभी इसे याद ही कर लें, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो अल्तामीरा गुफा के चित्रों का समय काल कितना है? तो 1200 ईसा पूर्व के चित्र, यानी अल्तामीरा गुफा के चित्र जो हैं 1200 ईसा पूर्व के हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, इस गुफा का सबसे प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा जा चुका है। तो यानी अल्तामीरा गुफा का जो है सबसे प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? जंगली भैंसा, इसे बाइसन भी कहा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मानव हाथ का चित्र कहाँ से मिला है? तो मानव हाथ का चित्र अल्तामीरा गुफा से मिला है, जो कि उत्तरी स्पेन में है। अगला क्वेश्चन है, लंबे सींग वाला बकरे का चित्र कहाँ से मिला है? तो लंबे सींग वाले बकरे का चित्र भी अल्तामीरा गुफा से ही प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अल्तामीरा गुफा के चित्रों को बनाने में प्रयोग किया गया है। तो अल्तामीरा गुफा के चित्रों को बनाने में किस चीज़ का प्रयोग किया गया है? तो चारकोल और हेमटिट का। अल्तामीरा के जो गुफा के चित्र हैं वो चारकोल और हेमटिट के बने हुए हैं। तो हमारे द्वारा इस टॉपिक में वही क्वेश्चन या वही पॉइंट लिए गए हैं जो आप सभी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट हैं और परीक्षा में कई बार पूछे जा चुके हैं, इसलिए इसे ध्यान से आप लोग देखिए। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रागैतिहासिक मानव द्वारा अंकित सर्वप्रथम चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो प्रागैतिहासिक मानव द्वारा सर्वप्रथम चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो अल्तामीरा गुफा से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कहाँ के चित्रों को देखने के लिए लेटना पड़ता है? बिल्कुल वेरी इंपॉर्टेंट, यानी किस गुफा के चित्रों को हम लेटकर ही देख सकते हैं, यानी इसके चित्र कहाँ बने हुए हैं? छतों पर बने हुए हैं। तो अल्तामीरा गुफा के चित्रों को देखने के लिए हमें लेटना पड़ता है। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन, अल्तामीरा गुफा के लगभग कितने बहुरंग चित्र हैं? वेरी इंपॉर्टेंट, यानी रंगीन बहुरंग चित्र हैं। तो अल्तामीरा गुफा के बीस चित्र जो हैं, पच्चीस चित्र, सॉरी दोस्तों पच्चीस चित्र वो बहुरंग चित्र हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, अल्तामीरा गुफा में पशु चित्र किस मुद्रा में बने हैं? तो अल्तामीरा में पशु चित्र जो हैं वो प्राकृतिक मुद्रा में बने हुए हैं।
क्वेश्चन नंबर अठारह, अल्तामीरा की गुफा के चित्र जंगली भैंसे को और किन नामों से जाना जाता है? तो उसे महामहिष या भैंसे के नाम से भी जाना जाता है और इसे बाइसन भी कहा जाता है, बाइसन, बाइसन भी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, विश्व में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज कहाँ हुई थी? तो वेरी इंपॉर्टेंट है, विश्व में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज कहाँ हुई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तरी स्पेन में। अगला क्वेश्चन है, अल्तामीरा गुफा में लगभग कितने चित्र मिले हैं? तो ये जो है बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी नहीं है, कहीं पर 150 लिखा हुआ है, किसी बुक में 200 लिखे हुए हैं, तो ये ऑप्शन के अनुसार आपको चुनना होगा। इसका राइट क्वेश्चन आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अल्तामीरा गुफा में मूलतः किस रंग का प्रयोग हुआ है? तो अल्तामीरा गुफा में मूलतः लाल रंग का प्रयोग हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम आदिम कला कहाँ पाई गई? आदिम कला कहाँ पाई गई है? तो सर्वप्रथम आदिम कला अल्तामीरा गुफा में पाई गई है। अगला क्वेश्चन है, यह गुफा किस काल की है? Very important question, very very important question है ये। तो यह गुफा किस काल की है? तो यह गुफा जो है मैग्डेलियन काल की मानी जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एल्फ प्रजाति वाले हिरण का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? वेरी इंपॉर्टेंट, एल्फ प्रजाति किस प्रजाति का? एल्फ प्रजाति के वाले हिरण का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह अल्तामीरा गुफा से प्राप्त हुआ है। तो आज का हमारा यही लास्ट क्वेश्चन था, तो ये आज का टॉपिक समाप्त होता है। यदि वैसे तो हमारे द्वारा बनाई गई पीडीएफ बहुत ही देखरेख में बनाई गई, यदि कोई इसमें त्रुटि हो तो कमेंट बॉक्स में आप लोग अवश्य लिखें, जिसका हम सही उत्तर अगले वीडियो में देने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों आज का टॉपिक हमारा समाप्त हुआ है। अगला हमारा टॉपिक कोई कलाकार से संबंधित रहने वाला है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।